नमस्कार, NewsClick में आप लोगों का स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नजर से। स्वतंत्रता दिवस के ठीक एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को एक सीमा के अंदर नियंत्रित करने की कोशिश की। वरिष्ठ सिविल राइट्स वकील और एक्टिविस्ट Prashant Bhushan को सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही कंटेम्प्ट के लिए दोषी घोषित किया। गौरतलब है, पिटिशनर ने अटॉर्नी जनरल से परमिशन नहीं लिया था, जैसा कि कानून और कन्वेंशन में होता आया है। इसके बावजूद कोर्ट ने पिटिशन को एडमिट किया और सुनवाई की और जजमेंट दिया। पिटिशनर एक वकील है, खुद को नेशनलिस्ट और पॉलिटिकल एनालिस्ट कहते हैं। अपने Twitter हैंडल पर वह अपने आप को fan of Chinese food and South Indian food कहते हैं, but purely vegetarian. Reputed legal circles में सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से और इस पूरे प्रोसेस से बहुत डिस्कंटेंट है। बॉम्बे बार एसोसिएशन के भूतपूर्व प्रेसिडेंट इकबाल चागला, जो कि फेमस जूरिस्ट और भारत के शिक्षा और विदेश मंत्री रहे हुए एम सी चागला के बेटे हैं, उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस अखबार में एक बहुत महत्वपूर्ण या इंपॉर्टेंट आर्टिकल लिखा है। इकबाल चागला ने Prashant Bhushan केस को ए डी एम जबलपुर जैसा शर्मनाक बताया है। उस केस की तरह उनके हिसाब से Prashant Bhushan जजमेंट और ये पूरा सिलसिला भारतीय इतिहास में कभी होना ही नहीं चाहिए था। तो अब सवाल ये उठता है, ए डी एम जबलपुर है क्या, क्यों इतना शेमफुल माना जाता है? इन अ नटशेल, जून नाइनटीन सेवेंटी फाइव को इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी इंपोज की और तुरंत हजारों ऑपोजिशन नेता और पार्टीज के ऑपोजिशन पार्टीज के कार्यकर्ताओं को अरेस्ट किया गया। इन लोगों ने अपने डिटेंशन को अलग अलग हाई कोर्ट्स में चैलेंज किया कि उनके फंडामेंटल राइट्स जो सस्पेंड हो गए थे उसका वायलेशन हुआ है।
बहुत सारे ये पिटिशंस में जजमेंट जो है सरकार के खिलाफ गया था। उस समय तब केंद्र सरकार ने इन तमाम केसेस के अगेंस्ट एक अपील फाइल की सुप्रीम कोर्ट में। तब सारे के सारे केसेस को क्लब टुगेदर करके lead case A D M Jabalpur versus Shivkant Shukla को बनाया गया था। अट्ठाईस अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को पांच जजेस में से चार जजेस ने ये रूल किया था कि किसी भी नागरिक के पास अपने डिटेंशन को चैलेंज करने का हक नहीं है। Effectively, the majority bench held that the liberty was a regulated freedom and not absolute in extraordinary circumstances like during emergency. A D M Jabalpur judgment set a dangerous precedent. It allowed government to detain political rivals who could not move court to protect their democratic rights. Justice H R Khanna sole dissenting जज थे। अपने जजमेंट को डिलीवर करने के पहले उस दिन सुबह उन्होंने अपने सिस्टर से कहा था कि I have prepared a judgment which is going to cost me the Chief Justiceship of India. वही हुआ। जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर में उनको सुपरसीड करके जस्टिस एम एच बेग को Chief Justice of India बनाया गया और जस्टिस खन्ना ने तुरंत सुप्रीम कोर्ट के बेंच से रिजाइन कर दिया। चालीस साल बाद दो हज़ार सत्रह में सुप्रीम कोर्ट की एक नाइन जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच प्राइवेसी बेंच की सुनवाई कर रही थी। जजमेंट में ए डी एम जबलपुर के वर्डिक्ट को फ्लॉ कहा गया, उसको ओवर रूल किया गया। इसी बेंच के एक सदस्य जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ थे। सीनियरिटी के हिसाब से दो हज़ार बाईस में इनका Chief Justice of India बनने की बारी आना तय है। उन्हीं के पिता justice Y V Chandrachud A D M Jabalpur देने वाले चार मेजॉरिटी जजेस में से एक थे। History too after all comes a full circle even in families. खैर, हम थोड़ा डाइग्रेस कर गए हैं। बात हो रही थी Prashant Bhushan कंटेम्प्ट केस की और इकबाल चागला ने अपने आर्टिकल में ए डी एम जबलपुर के साथ कैसे कंपेयर किया।
इस केस के बारे में चागला साहब ने आगे लिखा, It is a situation where the court is the judge, victim and prosecutor. मशहूर शायर और फिल्मी लिरिसिस्ट आमिर कजलबाश ने कभी लिखा था, उसी का शहर, वही मुद्दई, वही मुंसिफ, हमें यकीन था हमारा ही कसूर निकलेगा। अरुण शौरी ने एक इंटरव्यू में कहा है, ये कैसा अपराध है जिसको डिफेंड ही नहीं करने दिया गया। If the court is so offended by the comment of someone, it must, it is by law bound to give him the opportunity to prove his assertion that which is said is nothing but the truth. Prashant Bhushan ने क्या ट्वीट किया था ये आप लोग सब जानते हैं। जजमेंट के पहले उनको अवसर भी नहीं दिया गया उस बात को साबित या किसी और को डिस्प्रूव करने का। तो ये कैसा कंटेम्प्ट लॉ है जिसके तहत सो कॉल्ड कंटेम्प्चुअस स्टेटमेंट्स और एक्शन को सत्य साबित करने का मौका ही नहीं दिया जाता है। कब से चले आ रहे हैं हिंदुस्तान में ऐसे Contempt of Court के लॉज। कंटेम्प्ट लॉज का इतिहास प्री इंडिपेंडेंस पीरियड से हम लोग ट्रेस कर सकते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी ने एटीन्थ सेंचुरी में हिंदुस्तान के कुछ टेरिटोरीज को टेक ओवर किया था। इसके चलते इंग्लैंड के राजा को सेवनटीन ट्वेंटी सिक्स का चार्टर इशू करना पड़ा था। अलग अलग प्रेसिडेंसी टाउन्स में कॉरपोरेशंस एस्टैब्लिश करने के लिए इसकी जरूरत थी। इसी चार्टर के तहत देश में सारे कानूनों को इंट्रोड्यूस किया गया था और कोर्ट्स गठित हुए थे। धीरे धीरे और कोर्ट्स एस्टैब्लिश हुए, मेयर्स कोर्ट, फिर उनको सुपरसीड करके रिकॉर्डर्स कोर्ट और फिर उसके बाद Supreme Court of Judicature. By eighteen twenty-four there was a well established network of courts with Supreme Courts in Calcutta, Bombay and Madras. The Recorders Courts and Supreme Courts had the same powers in the matters of punishing for contempt as was exercised by the superior courts of England. eighteen sixty-one में Indian High Courts Act के अंतर्गत इन तीन अदालतों को High Courts of Calcutta, Bombay and Madras में परिवर्तित किया गया। These two had the inherent power to punish for contempt. eighteen sixty-six में जब इलाहाबाद हाई कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूट किया गया तब उसे भी यही power to punish for contempt दिया गया।
कुछ समय बाद विभिन्न हाई कोर्ट्स के बीच डिसएग्रीमेंट्स हुए। मुद्दा था सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के कंटेम्प्ट को पनिश करने का उनके पास कितना पावर है। क्लैरिफाई करने के लिए नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स में contempt of courts act pass किया गया। इस एक्ट के अंतर्गत contempt jurisdiction was inherent in every high court. Nineteen twenty six के कंटेम्प्ट ऑफ एक्ट्स को नाइनटीन थर्टी सेवन में अमेंड किया गया। इसमें क्लैरिफाई किया गया और कहा the limits of punishment provided in the act related not only to the contempt of subordinate courts but all courts. Nineteen twenty six का कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट्स एक्ट पूरे ब्रिटिश इंडिया के लिए एप्लीकेबल था। Princely states of Hyderabad, Madhya Bharat, Mysore, Rajasthan, Travancore, Cochin and Saurashtra के अपने कंटेम्प्ट कानून थे। आजादी के बाद नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स के एक्ट को contempt of courts act nineteen fifty two में तब्दील कर दिया गया। नाइनटीन सिक्सटी आते आते सरकार को कंटेम्प्ट लॉज में कमियां दिखने लगी। Nineteen fifty two act was found uncertain, undefined and unsatisfactory, especially in the light of constitutional changes in the country. Nineteen sixty one में सरकार ने additional solicitor general H N Sanyal के अंडर कमिटी गठित की। सान्याल कमिटी ने कंटेम्प्ट एक्ट को स्टडी किया। नाइनटीन सिक्सटी थ्री में अपने रिपोर्ट और रिकमेंडेशंस सरकार को सबमिट किया। सान्याल कमेटी के रिकमेंडेशंस पर स्टेट गवर्नमेंट्स, यूनियन टेरिटरीज के एडमिनिस्ट्रेशंस और सारे के सारे स्टेक होल्डर्स के साथ कंसल्टेशन हुआ। उन दिनों लॉज पे ये पूरी प्रोसेस अपनाई जाती थी। अब के बारे में आपको पता है। सारे कंसल्टेशंस पूरे होने के बाद एक नया बिल ड्राफ्ट किया गया। उसको सरकार ने joint select committee of parliament को रेफर किया। आठ साल बीतने के बाद सान्याल कमेटी के रिकमेंडेशंस के बेसिस पर contempt of courts act of nineteen seventy one pass हो गया। इस कानून के अंडर दो प्रकार के कंटेम्प्ट ले डाउन किए गए, सिविल कंटेम्प्ट और क्रिमिनल कंटेम्प्ट।
Civil contempt, that which can be considered willful defiance of any judgment, decree, direction, order, writ or other processes of a court or willful breach of undertakings given to the court. Or criminal contempt, that which scandalizes or tends to scandalize or lowers or tends to reduce authority of any court आदि आदि। माना जाता है नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स के कानून के कंपैरिजन में नाइनटीन सेवेंटी वन के एक्ट ने कोर्ट्स के पावर्स को कर्टेल किया, परंतु जैसा हमको अभी लगता है इसमें और रिफॉर्म्स की जरूरत है। मार्च दो हज़ार अठारह में कानून मंत्रालय ने लॉ कमीशन ऑफ इंडिया को नाइनटीन सेवेंटी वन के लॉ को इवैल्यूएट करने के लिए कहा, specifically to consider an amendment to the nineteen seventy one Act to restrict the definition of contempt to only willful disobedience of direction or judgment of the court. Law Commission ने शोध के बाद पाया कि हिंदुस्तान में कंटेम्प्ट के बहुत मामले, उस समय total pending cases were ninety-six thousand nine hundred ninety-three cases of civil contempt and five hundred eighty-three cases of criminal contempt. Commission ने सरकार को इन्फॉर्म किया दुनिया में बहुत कंट्रीज ऐसे हैं जिन्होंने कंटेम्प्ट लॉज एबॉलिश कर ही दिया है। यूनाइटेड किंगडम उनमें से एक है। हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम, जैसा कि आप सब जानते हैं, वेस्टमिंस्टर मॉडल पर आधारित है, लेकिन वहां उन्होंने कंटेम्प्ट लॉ को एबॉलिश कर दिया, हमारे यहां अभी भी बरकरार है। अल्टीमेटली लॉ कमीशन ने कहा कि नाइनटीन सेवेंटी वन के एक्ट को ऑलरेडी दो बार लिमिटेड अमेंडमेंट किया जा चुका है, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में और टू थाउजेंड सिक्स में, as per the need of the time. Any further amendment, commission ने कहा, would not be a meaningful exercise and not in larger public interest. nineteen seventy one के एक्ट के अलावा दो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हमारे अदालतों को कंटेम्प्ट को पनिश करने का पावर देता है। Articles one twenty-nine and two hundred fifteen of the Constitution of India empowers Supreme Court and High Courts to punish people for contempt. Undoubtedly, Indian contempt of court laws में बहुत ambiguity है। Hearing का process भी बहुत arbitrary है।
महात्मा गांधी ने नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस में यंग इंडिया पत्रिका में एक आर्टिकल लिखा था, what is abuse. उन्होंने एलैबोरेट किया था, but what after all is abuse? I find the dictionary meaning misuse, prevention or bad use. When therefore we call a thief or a rogue a rogue, we do not abuse him. Prashant Bhushan case में क्रिटिसिज्म यही है। उन्होंने जो भी कहा उसका तो असेसमेंट कोर्ट में हुआ ही नहीं, क्या सही है या गलत कहा उन्होंने। गांधी जी ने आगे लिखा था, Hindu Shastras are full of condemnation of evil doers. They have pronounced curses upon them. Tulsidas, who was the quality of mercy personified, has filled the Ramayana with adjectives against the enemies of Ram, which it would be difficult to exceed. Buddha too did not spare those who killed the innocent goats in the name of religion. Nor are the Quran or the Zend Avesta free from such use. Only all these seers and prophets had no evil intention in them. They described persons and things as they were, used language so as to enable us to make the choice between good and the evil. Prashant Bhushan ने गांधी जी के नाम को अपने केस में इन्वोक किया है। उनको हम आज का गांधी नहीं कह रहे हैं, परंतु Prashant Bhushan केस हमारे contempt of court law and constitutional provisions के फ्लॉज को हाईलाइट करता है। हमको इसको रिव्यू करने की जरूरत है। नमस्कार।